हरियाणा हैट्रिक जीत, इतिहास रचा प्रधानमंत्री मोदी।
आज हरियाणा में झूठ की गुट्टी पर विकास की गारंटी भारी पड़ी है। हरियाणा की जनता ने नया इतिहास रच दिया है।
इतिहास रचना विकास के लिए की गई कड़ी मेहनत की वजह से ही हरियाणा की जनता में हमें जिताया। हरियाणा चुनाव में मिली जीत पर प्रधानमंत्री मोदी ने स्पष्ट किया। एग्जिट पुलिस ने विपरीत हरियाणा चुनाव परिणामों में भाजपा ने शानदार जीत दर्ज की, जिससे उत्सुकता समाप्त हो गई है। इस जीत के साथ पूरे देश में भाजपा के कार्यकर्ता उत्सव में डूब गई हैं। इस मौके पर दिल्ली स्थित भाजपा मुख्यालय में विजय उत्सव सभा का आयोजन किया गया है। इस कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, केंद्रीय मंत्री अमित शाह, राजनाथ सिंह समेत अन्य नेता शामिल हुए हैं। इस दौरान मोदी ने कहा कि हरियाणा चुनावों में हैट्रिक जीत और जम्मू कश्मीर में भी भाजपा की जीत संतोषजनक है। एग्जिट पुलिस के अनुमानों को हरियाणा चुनाव ने उलट दिया और भाजपा को एक बार फिर सत्ता में पहुंचाया। लगातार तीसरी बार भगवा पार्टी में इस जीत पर मोदी ने प्रसन्नता व्यक्त की। उन्होंने कहा कि हरियाणा में विकास और सुशासन की राजनीति ने जीत दर्ज की और भाजपा जनता की आकांक्षाओं को पूरा करने के किसी भी अवसर को नहीं छोड़ेंगी। हरियाणा के किसानों ने कांग्रेस को करार जवाब दिया है और इस चुनाव ने साबित किया है कि जनता भाजपा और देश के साथ खड़ी है। हरियाणा के लोगों ने लगातार तीसरी बार भाजपा को सत्ता सौंपकर एक नया इतिहास रच दिया है। मोदी ने कहा कि वैश्विक स्तर पर भारतीय समाज, अर्थव्यवस्था और लोकतंत्र को कमजोर करने की साजिशों रची जा रही हैं और कांग्रेस के सहयोग दल भी इसमें शामिल है। उन्होंने तीसरी बार भाजपा की जीतने के लिए हरियाणा की जनता का आभार व्यक्त किया है। इसके अलावा प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि पार्टी के विकास के लिए हर कार्यकर्ता ने कड़ी मेहनत की है और इसके परिणाम महत्वस्वरूप बनावा भगवा पार्टी के एक बार फिर जीत हासिल की है। भाजपा जनता की आकांक्षाओं को पूरा करने का कोई मौका नहीं छोड़ेगी। उन्होंने जम्मू कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस की शानदार जीत पर बधाई दी और कहा कि हम जम्मू कश्मीर के कल्याण के लिए काम करेंगे। इस चुनाव को उन्होंने कश्मीर के लिए विशेष बताया और भाजपा के नाम पर गर्व जताया। हरियाणा में भाजपा ने 48 सीटें के जीत, कांग्रेस ने 37, निर्दलीय उम्मीदवारों ने तीन और इनेलो ने दो सीट जीती है। जम्मू कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस ने 42 सीटों जीते, कांग्रेस ने सी सिक्स सीटें और भाजपा ने 29 सीटें जीती है। पीडीपी ने तीन निर्दलीय उम्मीदवारों ने सात सीटें जीती है। आम आदमी पार्टी, सीपीएम और जेपीएस ने एक एक सीट जीती है। अनुच्छेद 370 हटने के बाद पहली बार हुए चुनाव में भाजपा के प्रदर्शन की प्रधानमंत्री मोदी ने सराहना की। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर चुनाव भारतीय संविधान, लोकतंत्र के मूल्य और वोटों के प्रति कश्मीरियों को विश्वास को दर्शित है और भाजपा वहां सबसे बड़ी पार्टी बनाकर उभरी है।